आपण इथे चिखलदरा येथील नंद गणपती संग्रहालयामध्ये आहे. आज या संग्रहालयामध्ये साता समुद्रा प पलीकडून मधू म्हणून आलेले आहेत. आपण त्यांना भेटू, त्यांना विचारू की कैसा आपको म्युझियम लगा है. मधुजी.
जी नमस्कार सर। सर अ, मतलब इस म्यूज़ियम के बारे में मैं मतलब अपना दिल से जो भी बोलूँगा आपको मतलब आपको उसको कनेक्ट कर लूँगा मैं, क्योंकि ये गणेश जी हैं हमारे पूरे विश्व में जो प्रथम पूज्य हैं, जिनके बिना हमारे विश्व में कोई भी पूजा का कोई भी शुभ कार्य कार्यक्रम कभी होता ही नहीं है। तो ऐसे जो गॉड हैं हमारे, जो गणेश जी, उनके बारे में मतलब मैं उनके बारे में बोलना, मैं बहुत ही छोटा सा एक मानव हूँ और भगवान है वो, और उनके बारे में मेरे को बोलना फिर भी मौका दिया गया है तो मैं बोल रहा हूँ कि गणेश जी का ऐसा म्यूज़ियम, ऐसा म्यूज़ियम मैं मतलब पूरे 25 साल से टूरिज़्म इंडस्ट्री में हूँ और मैं अंडमान निकोबार से आइलैंड से आया हूँ, और ऐसा म्यूज़ियम मैं बहुत सारा मतलब इंडिया के सारे डेस्टिनेशंस पे घुमा हूँ और यून अब्रॉड में भी गया हूँ, यूरोप टूर किया है, सिंगापुर मलेशिया टूर किया है, और जहाँ जहाँ मौका मिला मैं हर जगह पे टूर किया है। लेकिन ऐसा म्यूज़ियम मैंने कहीं पे नहीं देखा है। मैंने अंडर वन रूफ गणेश जी का कम से कम आई थिंक पाँच हज़ार से अबव अलग अलग आकृतियाँ, तो इतने बड़ा संग्रहालय बनाने के लिए जिन्होंने इसका संकल्प किया था, उनका नाम मैंने जब यहाँ के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनसे पूछा तो उन्होंने बोला है कि श्री प्रदीप नंद जी उनका नाम है, और मैं उनको यहीं से दोनों हाथ जोड़ के नमस्कार करता हूँ। उन्होंने जो उनका भावना, उनका भक्ति, उनका श्रद्धा गणेश जी के प्रति उन्होंने जो दिखाया है, तो वो इंसान मतलब मैं कहता हूँ जीते जी ही वो मेरे ख्याल से अमर हो गए। अब उनकी पीढ़ी में हमेशा मतलब ये जो गणेश जी हैं उनका आशीर्वाद तो हमेशा उनके परिवार के लिए बना रहेगा, और मैं साथ ही साथ उनको अपना दिल से उनको शुक्रिया अदा भी करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने ऐसा संकल्प लिया और इतना अच्छा एक कॉन्सेप्ट, अच्छा इतना बढ़िया उन्होंने एक म्यूज़ियम गणेश जी का मतलब चिखलदरा में उन्होंने बनाया है। महाराष्ट्र का अकोला के पास जो सिटी है चिखलदरा, एक हिल स्टेशन है। मैं पिछले एक दो दिन से पूरा घूम रहा हूँ, यहाँ का नेचर ब्यूटी, यहाँ का फॉरेस्ट और यहाँ के लोग बहुत ही फ्रेंडली हैं, और यहाँ का जो आ, मेरे को लगता है कि जो लेवल में यहाँ का एक टूरिज़्म को डेवलप होना चाहिए, तो यहाँ का गवर्नमेंट जो है महाराष्ट्र गवर्नमेंट को ये कोशिश करना चाहिए चिखलदरा को एक अलग अलग लेवल में लेके जाए और उसमें हाईलाइट करे पूरे विश्व में, भारत में नहीं, भारत में तो ये ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो ही जाएगा। मैं चाहता हूँ कि पूरे विश्व में ये हाईलाइट हो, ऐसा म्यूज़ियम पूरे विश्व में इतना बड़ा संग्रहालय गणेश जी का मैंने तो नहीं देखा है और शायद ही किसी ने देखा होगा यहाँ पे। और जिन्होंने
मधुजी, संग्रहालय की क्या विशेषता आपको लगी है?
देखिए, विशेषता ही विशेषता है यहाँ पे, इतनी विशेषता है, मैं मतलब कहाँ से शुरू करूँ मेरे को समझ नहीं आ रहा है। जस्ट मेरे पैर आके यहाँ पे रुक गए हैं और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ मतलब दो बैलों की जोड़ी और वो उसके ऊपर गणेश जी स्वयं मतलब जो है वो पूरा बैलों की जोड़ी को लेके हल जोतते हुए नजर आ रहे हैं। और ये जो है एक किसानों को, किसानों के लिए एक प्रेरणा है कि मतलब गणेश जी उनके साथ हैं, यहाँ के किसानों के साथ, चिखलदरा के किसानों के साथ हैं। तो और वो जो है जब वो खुद किसान, जो किसान के रूप में गणेश जी अपने खेत में बैलों को लेके यहाँ का फसल को उगाने के लिए उन्होंने, ऐसा लग रहा है कि उन्होंने ही पहला कदम उठाया यहाँ के भूमि को जो है उपजाऊ बनाने के लिए। तो किसानों को ये देख के प्रेरित होना चाहिए और गणेश जी से मतलब ये उनको एक आदर्श लेना चाहिए कि हमको भी जो है हमारे भूमि को गणेश जी का आशीर्वाद है और इसको जो है हम बहुत अच्छा सा उपजाऊ बना सकें।
मधु जी, आप टूरिस्ट डिपार्टमेंट संभालते हैं, टूरिज्म का काम संभालते हैं, आप नई पीढ़ी को क्या अम, संदेश देंगे?
देखिए, आजकल तो हर एज ग्रुप के जो टूरिस्ट हैं वो सभी मतलब जो है अलग अलग जगहों को, चाहे वो जम्मू कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, अंडमान निकोबार, ये जितने भी द्वीप हैं हमारे अंडमान के जितने भी टूरिज्म है, ये सबको एक्सप्लोर करते हैं। तो मेरा एक अनुरोध है कि जितने भी यंगस्टर्स हैं और जो अपना नया नया जीवन का शुरुआत करते हैं, तो हमारे जीवन का शुरुआत का कोई भी शुभारंभ हम गणेश जी के आशीर्वाद के साथ करते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जितने भी यंगस्टर्स हैं जो अपने जीवन साथी के साथ जब हनीमून के लिए जाते हैं तो वो बहुत सारे अलग अलग जगह पे जाते हैं। तो मेरा रिक्वेस्ट ये भी है, तो आप जाइए, हर जगह को जाइए, हर जगह को एक्सप्लोर करिए, लेकिन मेरा एक मतलब रिक्वेस्ट है आप लोगों से, पहला जो टूर होगा आपका तो वो चिखलदरा आइए और गणेश जी का यह इतना बड़ा संग्रहालय दुनिया में मेरे ख्याल से कहीं पर नहीं है। पाँच हजार से ज़्यादा गणेश जी की अलग अलग आकृतियां हैं। यहाँ पे आके अपना जीवन का शुरुआत करने के लिए गणेश जी का आशीर्वाद लीजिए और चिखलदरा से अपना हनीमून का यात्रा को शुरू करिए और दुनिया के हर कोने कोने पे जाइए। जी, आप अब मैं जो है अपना यात्रा चिखलदरा का यहाँ से समाप्त कर रहा हूँ। गणेश जी का म्यूजियम मैंने दो बार देखा, आते वक्त भी देखा चिखलदरा और जाते समय भी मैंने चिखलदरा का यह म्यूजियम देखा। तो अपने आप को रोक नहीं सका, एक ही बार आदमी एक म्यूजियम को देखता है, लेकिन मैंने इसको जाते समय भी देखा। मेरे को देखने के बाद मेरा मन से एक ही बात निकल रहा है, जिन्होंने इस म्यूजियम का जो है मतलब अपना संकल्प लिया कि गणेश जी का ऐसा संग्रहालय बनाना है, उनका नाम प्रदीप नंदा और उनकी मिसेस अर्धांगिनी जो है, उनकी जीवन साथी जो है दीपाली नंदा, और उनके एक दोस्त हैं जिन्होंने उनके सफ़र में उनको बहुत ही साथ दिया है। हर जगह के भारत में घूमते घूमते भारत के विभिन्न प्रदेशों से उन्होंने गणेश जी का इतना अच्छा संग्रह करके इतना अच्छा संग्रहालय बनाया। तो उन सबको मेरे तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद और उनका उनके लिए शुभकामना करते हुए मैं अपना यात्रा चिखलदरा का समाप्त करता हूँ। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आप लोगों ने बहुत अच्छा यहाँ पे अपना इस म्यूजियम को मेंटेन किया है।